नमस्कार दोस्तों, Rohit Study इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए कक्षा 6 का भूगोल पृथ्वी और हमारा जीवन चैप्टर 1 हमारा सौरमंडल लाया हूं। दोस्तों, मैं इतिहास का पूरा चैप्टर 18 का 18 डाल दिया हूं। अगर आप उसको नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं, वहां से आप वीडियो को पूरा का पूरा देख सकते हैं। और आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों, हम बढ़ते हैं प्रश्न की तरफ। प्रश्न 1, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। प्रश्न क, आकाशीय पिंड से आप क्या समझते हैं? उत्तर, पृथ्वी से आकाश में दिखाई देने वाली सभी चमकती हुई आकृतियाँ आकाशीय पिंड या खगोलीय पिंड कहलाते हैं। इनमें सूर्य, चंद्रमा, तारे आदि शामिल हैं। ख, ग्रह और उपग्रह में क्या अंतर है? उत्तर, ग्रह और उपग्रह में निम्नलिखित अंतर है। मैं इसे तालिका की तरह बना दे रहा हूँ, आप इससे समझ लीजिएगा। जैसे ग्रह और उपग्रह। पहला, ये सूर्य के चारों ओर अंडाकार पथों पर चक्कर लगाते हैं। और उपग्रह में पहला, ये ग्रहों के चारों ओर अंडाकार पथों पर चक्कर लगाते हैं। तो दोस्तों, इसमें जो अंतर है इसे ध्यान देना है आप। दूसरा, हमारी पृथ्वी एक ग्रह है। दूसरा अंतर उपग्रह में, चंद्रमा पृथ्वी का उपग्रह है। ग्रह में तीसरा, सौरमंडल में इसकी कुल संख्या 8 है। उपग्रह में तीसरा, सौरमंडल में इसकी कुल संख्या 64 है। प्रश्न ग, कुइपर बेल्ट क्या है? उत्तर, नेपच्यून के पार सौरमंडल के आखिरी सिरों पर एक तश्तरी नुमा विशाल पट्टी है। इसे कुइपर बेल्ट या मेखला कहा जाता है। इसमें असंख्य खगोलीय पिंड उपस्थित हैं, जिनमें कई बर्फ से बने हैं। धूमकेतु इसी क्षेत्र से आते हैं। प्रश्न घ, निहारिका से आप क्या समझते हैं? उत्तर, बिग बैंग की घटना के कुछ करोड़ों वर्ष के बाद तारों और आकाशगंगाओं का निर्माण होने लगा। वास्तव में आकाशगंगा का निर्माण हाइड्रोजन, हीलियम गैस तथा धूल कणों से बने विशाल बादल के इकट्ठा होने से हुआ है। आकाशगंगा को बनने वाले इन बादलों को निहारिका यानी नेबुला कहते हैं। अंग, आकाशगंगा किसे कहते हैं? हमारा सौरमंडल किस आकाशगंगा में है? उत्तर, आकाश में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली चौड़ी सफ़ेद पट्टी की तरह एक चमकदार पथ है जो असंख्य तारों का समूह है, आकाशगंगा कहलाता है। हमारा सौरमंडल मंदाकिनी नामक आकाशगंगा में है। प्रश्न 2, सही जोड़े बनाइए। उत्तर, मंगल ग्रह के उपग्रह की संख्या 2। ख, सूर्य से पृथ्वी की दूरी लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर। सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह बृहस्पति। शून्य उपग्रह वाला ग्रह शुक्र। दूरी का मापक प्रकाश वर्ष। तो दोस्तों इसमें आपको ध्यान देना होगा, जो इसमें लिखा हुआ है, मिलान किया हुआ है, उसे आपको ध्यान देना होगा। प्रश्न तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। उत्तर क, तारे गर्म गैसों से बने गोले हैं। ख, हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। ग, हमारी पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। घ, क्षुद्र ग्रह मंगल एवं बृहस्पति ग्रह के मध्य पाए जाते हैं। प्रश्न चार, यम को ग्रह की श्रेणी से क्यों हटा दिया गया, इसकी जानकारी प्राप्त कीजिए। उत्तर, अगस्त 2006 तक यम हमारे सौरमंडल का नौवां ग्रह माना जाता था। यम यानी प्लूटो नेपच्यून की कक्षा का अतिक्रमण करता था। अतः 24 अगस्त 2006 को अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ द्वारा यम यानी प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया है।